हेलो जी, नमस्ते जी सभी को। राधे राधे, राधा वल्लभ श्री हरिवंश। I hope so सब अच्छे होंगे। और आज से होगी है दिवाली की सफाई शुरू। और शुरुआत मैंने की है शूज रैक से, क्योंकि बारिश होके गई है तो चमड़े के जूते हैं अधिकतर, पायल के पास भी, अभय के पास भी, इसके पापा के भी, और एक दो जोड़ी मेरे भी चमड़े के हैं, बाकी कुछ कपड़े के हैं, तो इसलिए सबको आज धूप में निकाल दिया है। जो नए हैं वो उनके डब्बे रख दिए हैं ऐसे ही, और जो एक दो बार पहने हुए हैं वो खोल के रख दिए हैं डब्बों में से निकाल निकाल के। डब्बे साइड में इकट्ठे करके रखे हैं। ये कुछ मैं और लाई थी तो ये भी रखे हैं। और देख सकते हैं आप पूरा बाज़ार लगा हुआ है। अगर मैं गली में रख के बेचना शुरू कर दूं तो सब सोचेंगे कि सेल लग रही है। डब्बे इधर रखे हैं सारे और शूज रैक देखो बिल्कुल खाली कर दिया है। अब इसको मुझे क्लीन करना है प्रॉपर। अभी कुछ सामान नीचे रह रहा है इसमें, तो इसको मैं क्लीन कर दूंगी। उसको क्लीन करने के बाद क्या अभय को बिठाया पॉलिश करने के लिए, क्योंकि बारिश में ना कुछ कुछ जो प्योर चमड़े के जूते हैं उन पर हल्की सी फंगस आ जाती है। तो अब सारे जितने भी जिस पे ब्लैक पॉलिश होनी है ब्लैक कर रहा है, जिस पे ब्राउन होनी है ब्राउन, और जिस पे ट्रांसपेरेंट होएगी उस पर ट्रांसपेरेंट। और जो कपड़े से खाली साफ़ होने हैं वो मैं कपड़े से साफ़ कर रही हूँ, और पायल कर रही है हम दोनों की मदद। और आज बच्चों ने काफ़ी मदद की है मेरी। इस बहाने ये भी है बच्चों को ये भी पता लग जाता है कि दिवाली पर कितनी deep cleaning होती है, क्योंकि बच्चों को तो काम की इतनी आदत है नहीं कि भाई बच्चे काम भी करना होता है। तो अब पायल का काम है कि जो जो हम साफ़ करके दे रहे हैं जूते वो अंदर शूज रैक के पास अरेंज करे, ताकि मैं सारे एकदम उठा उठा के लगा पाऊँ। और पायल की और अभय की बहस चलती रहती है। अब वो सूज रखी आई थी उन पर पॉलिश होनी है, तो अब मैंने बोला वापस लेके आ, तो अब वो लेके आई है। अभी अब इन पर फिर से पॉलिश करेगा। ये पायल के लॉन्ग बूट है और पायल के पास बहुत सारे जूते हैं, बहुत सारे। सब हम इसको चिढ़ाते रहते हैं कि तेरे पास ज़्यादा है, तो बेचारी कहती है मैं थोड़ा ही बोलती हूँ, पापा ला के देते हैं तो इसलिए मेरे पास इतने ज़्यादा हैं, आप लोग भी मंगा लो। लेकिन हमारे सबके पास ही बहुत हैं, कमी नहीं है, सबके पास बहुत सारे हैं। तो बस जी आप भी दिवाली की सफाई शुरू कर दीजिए, ताकि त्योहारों से आ, के आने से पहले सारा काम कंप्लीट हो जाए। और जब त्यौहार आ जाए तो फिर बस उनको मनाने का उत्साह, उनकी तैयारियां, त्योहारों की तैयारियां, शॉपिंग, सजावट, ये सब बचे। साफ़ सफाई में कई बार ऐसा होता है हम तीन चार दिन पहले दिवाली से सफाई शुरू करते हैं, उससे होता क्या है फिर टाइम टू टाइम हम ना तो शॉपिंग जा जा पाते, ना ही घर का मतलब कोई आता है उसको टाइम दे पाते, बस अपनी सफाई में लगे रहते हैं।
तो इससे बेहतर है कि अभी से आप जैसे श्राद्ध शुरू हो रहे हैं तो अभी से थोड़ा थोड़ा करना शुरू कर दीजिए। और ये कहीं नहीं लिखा कि श्राद्ध में सफाई नहीं कर सकते। श्राद्ध में जो बनिए लोग होते हैं वो हमेशा अपनी दुकानों की सफाई करते हैं, नया माल ला के भरते हैं। लेकिन ये मिथ्या बना रखा है कि बस श्राद्धों में ये मत करो वो मत करो। जितना भी बड़ा व्यापारी होगा वो हमेशा श्राद्ध में सामान भरता है अपनी दुकान में। मैंने अधिकतर बनिए श्राद्ध में ही अपनी दुकान का पूरा सामान मतलब अरेंज करते हुए देखे हैं, क्योंकि उन्हें पता है एक पहला नवरात्रा जब आएगा उसी से शॉपिंग शुरू हो जाती है लोगों की, तो वो पहले से तैयारी करके रखते हैं। तो बस आप भी ऐसे ही तैयारी कर दीजिए, डे बाय डे एक एक चीज़ ले लीजिए कि आज आपको क्या करना है और आज आपको क्या करना है। तो इस करके थोड़ा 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 करके बर्डन भी नहीं पड़ेगा और काम भी कंप्लीट हो जाएगा। और देख सकते हैं आप मेहनत अब है कि कितनी शिद्दत से लगा हुआ है पॉलिश करने के लिए। और ये जो होते जा रहे हैं उन्हें डब्बों में पैक करके पायल रखती जा रही है अंदर। यहाँ पे पायल ने ढेर लगा दिया है ला ला के। अब मैं सूज रैक में इनको लगा दूँगी। जब तक हमने पहले यही डिसाइड किया कि पहले हम सारे क्लीन कर लेंगे, उसके बाद हम सारे लगाएंगे, क्योंकि ना फिर कि कोई सा डब्बा कहाँ है कन्फ्यूजन हो जाता है, क्योंकि सबके अपने अपने वो बने हुए हैं। जैसे एक खाने में पायल के होते हैं, पायल के तो बल्कि दो खानों में होते हैं, एक में इसके पापा के होते हैं, एक में अभय के, एक में मेरे, और एक में जो एक्स्ट्रा चप्पलें वगैरह होती हैं वो होती हैं। और ऑलमोस्ट सभी हो चुके हैं, एक दो जोड़ी बचे हैं जो अभी नहीं हुए हैं, तो अब मैंने पॉलिश कर दिए हैं। अब ये जो है इन्हें मैं अरेंज कर दूँगी। और आज सही में बच्चों ने मेरी बहुत मदद करी, हम पूरी दोपहरी लगे रहे। सुबह धूप आते ही यहाँ रख दिए थे और जब यहाँ छाँव आ गई छत पे तो तुरंत हम लग गए थे इनका संगवाने के लिए। आराम नहीं किया, अगर आराम करते ना तो फिर ज़्यादा शाम हो जाती, फिर हो नहीं पाता काम। अगर एक बार आप बेड पर लेट गए तो बस वो काम फिर वहीं रुक जाता है। तो इससे तो जो काम आपने छेड़ा है उसे कंप्लीट करके ही सांस लीजिए, तभी काम हो पाता है। और मेरा रवे का डिस्कशन भी चल रहा है। और जब बच्चे आपकी मदद करते हैं ना काम में, बड़ा अच्छा लगता है। ऐसा नहीं लगता कि बस मैं ही मैं ही काम कर रही हूँ, घर में कोई और ध्यान नहीं देता मेरे अलावा। जब बच्चे आपकी मदद करते हैं तो बहुत अच्छा लगता है कि भाई मैं ही नहीं कर रही अकेले, देखो बच्चे भी मेरे साथ लगे हुए हैं। और अभी घर पे हैं बच्चे तो मदद करवा रहे हैं, नहीं होते तो फिर तो मजबूरी हो जाती है, देखो उन्हें अपना भी काम करना है पढ़ाई का। तो जितना समय बच्चे दे पाते हैं उतना लीजिए, नहीं तो कोई ज़रूरी नहीं है कि आप एक ही दिन में सारा काम करें, धीरे धीरे भी कर सकते हैं।
कोशिश करने वालों की कभी हार नहीं होती, ठीक है। अपना काम स्वयं करें, धीरे धीरे करें, क्योंकि जितनी deep cleaning आप खुद कर सकती हैं इतना कोई और नहीं कर सकता। करवाने को तो हम पैसे दे के भी करवा सकते हैं, बट उसमें वो बात नहीं आ पाती जो आपको पता है कि आपने अपने हर घर के कोने की अपने हाथ कपड़ा लेकर सफाई की है। उसकी एक अलग वो होती है बात कि हाँ यहाँ मैंने साफ़ किया तो यहाँ साफ़ होगा। किसी और से करवाओगी, अरे मैंने करवाया तो था, पता नहीं साफ़ हुआ है नहीं, ये डाउट बना रहता है। जब खुद करते हैं तो ये डाउट क्लियर हो जाता है, बिल्कुल हमें पता है कि हमने साफ़ किया है तो साफ़ ही होगा, ठीक है। तो बस भाई मैं ऐसा करती हूँ, आपकी जैसी मर्ज़ी आप वैसा कर सकते हैं। मैं तो केवल जो मैं कर रही हूँ वही आप लोगों के साथ शेयर कर रही हूँ। और पायल मेरे साथ लड़ाई कर रही है, देखो। <laughs> ये बच्चे बहुत, देखो देखो कैसे लड़ रही है, हिला रही है मेरे को पूरा पकड़ के। ये लड़की बहुत ज़्यादा लड़ाई करती है मेरे साथ भी और अभय के साथ भी। काम इसको करना नहीं होता, ठीक है, बस लड़ाइयाँ इससे करवा लो तुम। पर बहुत प्यारी है पायल, बहुत सॉफ्ट हार्ट है। तो चलिए जी, बस अब लगाने का नंबर आ गया है जूतों को, क्योंकि पायल ला ला के दे देगी जो थोड़े बहुत बचे हुए हैं, अब उन्हें कर रहा है। बच्चे कह रहे हैं मम्मी आप इतना अरेंज करना शुरू करो तब तक हम कर देते हैं। और आज मैंने सारी दालें भी सुखा रखी हैं बाहर गली में, तो इसके बाद हमें वो दालें भी निकालनी हैं। जितने भी दालों के डब्बे थे वो सब मैंने खाली करके मांज के वो भी धूप में सुखा दिए थे और सारी दालें भी धूप में सुखा दी। देखो लड़ाई देख रहे हैं आप दोनों की, देखो लड़ाई देख लो। <laughs> ये लड़की बस अफलातून है पूरी। और ये नोक झोंक तो बच्चों के बीच में चलती रहती हैं। तो लीजिए जी, अब हम लग गए हैं जूतों को अरेंज करने के लिए। देख देख के लगा रही हूँ कि कौन से डब्बे में किसके हैं। ये सबसे ऊपर लग रहे हैं पायल के डैडी के जूते, ठीक है। और ये हमारे छोटा जो शूज रैक है उसमें हमारे जूते आते नहीं थे, थोड़े से कहीं रखे हैं, थोड़े से कहीं रखे हैं। तो फिर मैंने ये बड़ा शूज रैक बनवाया था पूरा, ये नाइन फीट का है, एट या नाइन फीट का है। और इसमें मैंने नाइन और टेन रैक बनवा रखे हैं नौ नौ इंच के। तो एक डब्बा और एक जोड़ी जूते, मतलब या तो डब्बा रख दीजिए आप पूरा, ये नीचे वालों में, ऊपर वालों में दो डब्बे आ जाते हैं और थोड़े जो लंबे जूते हैं वो भी आ जाते हैं। तो ऐसा करके देखो जी, मैंने पूरा ये शूज रैक अरेंज कर दिया है। तो इन दो खानों में पायल रानी के जूते हैं, ये देख सकते हैं आप। नीचे ये ये भी सब पायल के हैं, इससे नीचे मेरे हैं।
और नीचे भी कुछ पायल के हैं तो सूज रैक बिल्कुल बढ़िया से क्लीन हो गया है हमारा, डीप क्लीन कह सकते हैं आप। धूप वूप लगा के, दीमक की दवाई लगा के, कपूर डाल के बिल्कुल ओके हो गया है, डन। और अब नंबर आया है दालों को उठाने का। तो बच्चों को मैंने आराम नहीं करने दिया, बोला कि थोड़ी सी मदद और कर दो, उसके बाद तुम आराम करना। तो बच्चे सारी दालें उठा के लेके आ रहे हैं बाहर से। जो दालें पैकेट में थी वो पैकेट मैंने धूप में रख दिए थे, और जो मतलब डब्बों में थी वो सब मैंने प्लेट में कर कर के रख दी थी। प्लेट में, टोकरी में जो मोटी थी, जैसे चने हैं, मटर हैं, छोले हैं, राजमा है, ये सब टोकरियों में रख दिए थे ताकि धूप लग जाए, क्योंकि बारिश के बाद ना इनमें धूप लगाना बहुत ज़रूरी होता है। तो इस तरह करके रखे थे सारी चीज़ें और डब्बे मांज के रखे थे, तो डब्बे भी सूखे हुए हैं। बस अब इन्हें सबको मैं डब्बों में अरेंज कर दूँगी। और मेरे पास स्टील के ये डब्बे हैं, एक डब्बे में मतलब एक या दो तरह की दालें मैं रख लेती हूँ और पन्नियों में रखती हूँ ताकि मिक्स ना हो और आसानी रहती है फिर निकालने में भी। अभी मैं इनको बदलना नहीं चाहती, बदलने को तो बदल सकती हूँ कि और अच्छे सुंदर ले लूँ, लेकिन फिर इनका क्या होगा, तो इसलिए अपनी चीज़ों को वेस्ट ना करें, जो हमारे पास है उसी में खुश रहना चाहिए इंसान को। एक्स्ट्रा पैसे जहाँ ज़रूरत है वहाँ खर्च करें, बिना वजह का खर्चा ना करें। और ऐसे ही डे बाय डे थोड़ा थोड़ा आप क्लीन करते रहिए। मैंने ये ये वाली अलमारी साफ़ कर दी, डब्बे साफ़ हो गए थे ये, तो दालें इनमें भर के सुखा कर रख दी हैं। ऐसे ही मैं रोज़ थोड़ा सा किचन का या थोड़ा सा कहीं कहीं का साफ़ कर रही हूँ, कभी गार्डन की सफाई कर देती हूँ, कभी यहीं। तो ऐसे ही धीरे धीरे करके मैं दिवाली आने से पहले पहले अपनी सारी cleaning निपटा लूँगी। दिवाली से कम से कम चार पाँच दिन पहले तक, करवा चौथ तक मान सकते हैं आप, करवा चौथ से पहले मैं अपना सारा सफाई का काम निपटा लूँगी, ऐसे ही धीरे धीरे। लेकिन ये अगर आप सोचो कि एक या दो दिन में हो जाए, ऐसा नहीं होता। आपको बहुत प्लानिंग के साथ करना पड़ता है कि रोज़ आप कितना काम करेंगे। तो ऐसे ही थोड़ा थोड़ा रोज़ करिए तो इससे आपकी सफाई आसान हो जाएगी, बोझ नहीं लगेगी आपको। मिलते हैं फिर नई वीडियो के साथ। राधे राधे सभी को।